तो आज हम डिसकस करने जा रहे हैं आपकी जो फ्रैमिंगो की लास्ट पोईट्री है क्या नाम है आंट जैनिफर्स टाइगर बाइंड्रियन रिच तो इस वीडियो लेक्टर में हम बात कर लेंगे आपकी इस पोएम को लाइन बाइन में एक्स्प्लेन कर दूँगा तो आपको पोई भी डाउट नहीं रहेगा इस पोएम का और आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाने वाली है इस पोएम पर आपकी 2025 की जो एक्जाम होगी उसके लिए अच्छे से ओके तो आप प्लेलिस्ट बनी में उसमें देखिएगा सिक्वेंस सारे चैप्टर्स विद कुशन आंसर मैंने करवा रखें बहुत अच्छे से तो आप देखेंगा की फ्लैमिंगो का जो प्रोस एक्षन आपकी कि चैप्टर्स हैं उनको मैंने बहुत डीटेलल्ड संमराइज करता बहुत अच्छे से आपको कोई भी ऐसे बार्षे कुश्यन नहीं आने माला ओके बहुत अच्छे हमने include करे हैं, तो chapter अच्छे पढ़ा रखा देन उस chapter के important question answers कर रहा है, तो इस तरीके से हमने, आपके flamingo के सारे chapter complete करें हैं और उनके question answers करें हम poetry section discuss करें हैं तो आपको poetry section में भी आपको बता दूं कि मैं आपको poetry तीन video lecture में divide करके पढ़ा रहा हूँ, first video lecture में तो आपको मैं पढ़ाता हूँ, line by line explanation अच्छे से, okay, then next video lecture में हम बात करते हैं separately किसीज़ पर, reference to context explanation, यह आपके six marks की आती है जी, exam में, okay, मतलब कोई stanza दे दिया जाता है आपको, और फिर आपको उसकी explain, पहले reference लखना पर जाफी context explanation, okay, तो उस छह मैं देता हूँ, जिससे आप सब याद कर सको और अच्छे से लिख सको, okay, और लिखने का तरीका भी बताता हूँ, और फ्रेड वीडियो lecture में हम बात करते हैं important question answers पर, okay, इस तरीके से हम अपनी flamingo complete करेंगे, then विस्तास है, वो भी हम बहुत अच्छे विए में इसी तरीके स पहले chapters और फिर उसके question answers complete करेंगे, then हमारा portion आएगा short composition का, तो उसमें अपने जो short composition में, जो topics आपके notices, advertisements है, invitations है, okay, arguments है, तो सारे जो भी topics है, इन पर बहुत अच्छे से detailed video में हम बात करेंगे, then हमारे grammar का portion आजाता है, जिसमें हमारे four topics है, closet, synthesis, और आपके conjections and phrasal work, okay, तो इनको बहुत अच्छे way में हम तयार करने वाले है, one short video में बताऊंगा आपको इस चीज़ा, video की length जाद रहे कि एक उस video lecture में आपको एक डाउट नहीं रहेगा, then हम अलग से practice and question answers होते है, वो कर लेंगे, okay, जो भी आपके questions जैसे board में आते है, grammar में, वैसे कर लेंगे, okay, तो किस तरीके से 90 plus score करें, किस तरीके से unsimplice solve करें, और किस तरीके से आप answer write करकर आएं board में, okay, तो इस सारी चीज़े हैं, यह हम discuss करेंगे, और till the board exam तक, हम जो important questions की अलग से series भी निकालेंगे, जिसमें आपको सब important questions मिलेंगे, okay, तो आप उन्हें तयार करके अच्छे marks गैट आप नहीं हैं, तो आज ही चैनल से जूर जाहिए, हम बहुत अच्छे से इस बार exam में, इस तो आपको अच्छे से बीट कर दूँगा अंदर से, कि आप एकदम fully confident होके आप अपना exam में paper करकर आओगे, okay, और आपकी preparation बहुत अच्छी होने वाली है, तो यह जो poem है ना जी, poem का title है, और written by Andrea N. Rich, अब मेरी बात सुनो द्यान से, यह जो poem है, यह symbolic poem है, tigers are used only as a symbol in the poem, तो इस जो tigers हैं, वो symbol के रूप में प्रियोग हुए हैं, तो इस poetry में आपको मिलेगा देखने को, जो married life के constraints होते हैं, ना constraints होती हैं, ordeals, difficulties, troubles, इस सारी चीज़ हैं, तो वो आपकी जो married life किस परकार की हो जाती है, मतलब, after marriage, एक woman की life किस तरीके से हो जाती है, आपको, आपने देखा होगा, कई-कई, मतलब, एक देखा होगा कि कई-कई woman, married के बाद कितनी जादा परतारी की जाती हैं, चाहिए, वो domestic violence हो, चाहिए, किस तरीके से भी abusive language हो, सारी चीज़े हो, त और हर तरीके से इस सारे चीज़े हैं, तो वो बताया है, थूरू Aunt Jennifer, तो Aunt Jennifer, क्या चाहती है, अब देखो, tiger क्यों यूज हो है, tigers होते हैं, मैं overview बता रहू हो यह आपको, tigers होते हैं, वो symbol होते हैं, देखो, freedom का, free होते हैं, tiger एकदम, ओके, और powerful का, एकदम powerful होते हैं, आपके tiger चलते हैं, वो walk smoothly, एकदम शालीन तरीके से चलते हैं, बिना किसी डर के, तो यह जो सारी चीज़े होती हैं, तो यह जो सारी चीज़े होती है, टाइगर्स, टाइगर्स में होती है, तो आपकी जो Aunt Jennifer है, वो भी अपने करेक्टर में, अपने अंदर, मतलब एक चीज समझ लो कि वो जो Aunt Jennifer है, वो भी किसकी तरह बनना चाती है, टाइगर्स की तरह बनना चाती है, वो भी free होना चाती है, वो भी एकदम fearless होना चाती है, किसी से भी नहीं डरना चाती है, वो एकदम powerful बनना चाती है, वो with confidence, एकदम confidence रहे एकदम उनके अंदर, और इस सारी चीज़े होती एक panel, screen या फिर curtain हमारे यह aard screen word यूज हुआ है और उएक panel word यूज हुआ है तो आपको मानना क्या है देखो कोई curtain या नि परदा या फिर किसी kिसी रुमाल पर या कोई भी cloth हो सकता है ठीक कपड़ा हो सकता है उस पे embroidery करकर उन्होंने क्या बनाए है Tigers बनाए है ताइगर्स बन वो जो टाइगर्स बना रही है ना वो तो वो टाइगर्स को बना कि वो क्या दिखाना चारी वो अपनी फिलिंग्स है ना काई की फिलिंग की टू बी एलाई के टाइगर तो टाइगर की तरह बनने की वो उनको एम्रोइडरी करकर उनको ड्रॉ करकर अपनी फिलिंग्स समझा तो आपकी जो poetess है वो यही सारी चीजे आपको इस poem में बताएगी और married life के जो constraints होते हैं जो hardships होती है जो bitter experiences होती है एक woman की life में वो बताया गया है okay after marriage तो अब हम आते हैं आपको समझ आ गया होगा तो इस खूब अच्छे questions है या आपकी यह जो मैंने बताया नहीं आपके theme में कामा सकता है या आपके summary में कामा सकता है या आपके certain idea में कामा सकता है तो इस सारी चीजे हैं जी message message में कामा सकता है तो अराम से अच्छे से समझ आपने, अब हम बात करते हैं आपकी पोयम पर, देखो, Aunt Jennifer's Tiger, France, France का मिनिंग लिखो, Jump, Jumping, उचल रहे हैं, across screen, screen का मिनिंग लिखो, परदा या कपड़ा तो आंट जनिफर ने एक कपड़े पर या किसी परदे पर क्या बनाए हैं एंब्रोइडरी करके टाइगर्स बनाए हैं जो क्या कर रहे हैं जंप कर रहे हैं जो जम्प कर रहे है Здуш कर रहे है डिख रहे हमारे हैं में अपने अपको अपने आपको हमको देखो.. हमको आफेस लिय लिप्षित को और अपको सब्रसज़र येल्व स्टों होता है येल्व स्टों डीकड़ी पूर्खराईender तो जो टॉपेज होता है जी वो काय में यूज होता है एक स्टोन होता है एक तरीके का जो बहुत ज्यादा चमकीला होता है बहुत ज्यादा ब्राइट होता है और वो किस में यूज होता है ज्वैलरी बनाते है उसमें यूज होता है तो टाइगर्स किस तरीके के है येलो कलर के bundle topey अ समझा ती येलो स्टोन इस यूजिड इन ज्वैलरी पुर्खुराज वह रशय चेंडी किस तरीके का वह एकदम येलो कलर का Hue चपे प्राइट के श्टोन होता है Green Forest मतलब jungle तो वो वह कहां के निवास है आप जंगल में ही तो रहते हैं । आपके Tiger Tigers होते है Frame वहंकल में ही तो रहते है थो तो क्या कह रही है कि वह एकड़नम चमपड़ है शायनिंग करते वहे यलू अच्छन करने हैं और वह निवासी है कहां के World of Green world of green का मिनिंग है green forest मतलब जंगल में तो अब आपको एक scenery बना लेनी है अपने mind में कि एक curtain या कपड़ा रुमाल या किसी भी पर आपकी जो आंट है जैनिफर उन्होंने क्या बना रखे हैं जो टाइगर से जंप कर रहे हैं इधर उधर गास होती ने ग्रास वह हो रखी है तो जो green forest को दिखा रही है तो जो टाइगर से हैं वो जंप कर रहे हैं समझ में आगा को एक scenery बना लाव अपने दिमाग में कि ऐसे क कोई चित्र है उसमें टाइगर उचल रहे हैं और और इधर उधर घास हो रखी है और वगरा वगरा तो टाइगर किस चीज के सिंबल है आपको बता दिया था ना मेरे आगे चलो एक बार तो जो टाइगर होते हैं किसी से डरते हैं किया नहीं डरते हैं कि यूमन बिंग से भी जो टाइगर होते हैं वो नहीं डरते हैं फियरलेस होते हैं टाइगर पावरफुल होते हैं टाइगर्स समझ में आता है न आपको अगो तेक पैस पैस यह नहीं होता है वह रन फास्ट थेजी से भागती है अब इमेज बना लो वेख उस सींडरी के जो अपने चितर अंबने माइन में बना है ना कि उछल रहे हैं और डूसरा बना लो कि तेजी से भाग रहे हैं sleek यानि होता है जी shining well groomed मतलब sleek है उनका थोड़ा सा एपरियंस टाइब बता है कि बहुत जादा yellow बहुत अच्छे तरीके से shine कर रहे हैं चमक रहे हैं yellow color में और well groomed मतलब बहुत अच्छे से उनकी health भी है और उनका design वगरा और जो भी चीजें उनकी structure वो सारी चीजें एकदम अच्छी हैं okay shivalry वो शौर्य से भरे हुए है शौर्य है तेज समझते हो न आप honorable okay बहुत जादा honorable है और शौर्य से भरे हुए हैं वो okay strong है एकदम certainty यानि meaning होता है निश्चिता लेकिन यहां पर certainty का मतलब है confidence और वो क्या है उनके अंदर confidence है तो यह बताएं कुछ qualities okay वो yellow color के हैं वो मैं जो human being है उनसे डरते नहीं है तेजी से भागते हैं shining है well groomed है और honorable शौर्य से भरे हैं तेज स से भरे हुए हैं strong होते हैं बहुत और with confidence भरे पड़े हैं confidence से तो यह टाइगर उन्होंने बनना ही हमारे को उसकी थोड़ी सी quality बता रही है okay तो टाइगर किस चीज के symbol है powerful के fearless के fearless होते हैं वो okay और वो बहुत जादा with full of confidence होते हैं they do not fear of man human being से भी नहीं डरते हैं वो किसी से तो यह सारी चीजे है ना कि उन्होंने as a symbol यूज करी है अब poetess क्या बताना चारी कि जो आंट Jennifer है वो भी किन की तरह बनना चाहती है तरीके से की she also wants to be a like a tiger तो वो भी एक टाइगर की तरह बनना चाहती जो चीजे है ना अब देखो यह तो टाइगर की quality और वो किसी तरीकी की वो वीक है वो ओल्ड है और वो डर्ती है चीजों से वो अपने husband domineering जो husband होता है उससे डरती उसके दबाव में रही है वगरा वगरा सा भी हमारे को connect करना है अच्छे से वोईलेंट सहाय है उन्होंने वगरा वगरा सब होके उनको अपनी कोई भी राय वगरा या फिर freedom नहीं थी तो अब समझ में के contrast आपको comparison समझागा ठीक अब सुनो आंट्स यानि first type fingers fluttering through her wool wool यानि वो होता है ना जो बून वाला जो होता है ना गोला टाइप का जिसमें खूब सारे डागा होता है जिससे हम वूवन करते हैं मतलब बूनते हैं किसी भी चीज को तो वूल वो होता है यानि होता है ट्रमलिंग काप रही है उनके जो हात है ना वो शेक कर रहे हैं जी वो क्या हो रहे हैं काप रहे हैं बूरी चरीके से और जैनिफर's finger fluttering through her wool अब वो जो एम्ब्रोइडरी कर रही है ना मतलब वो tigers बना रही है तो उनके जो हात है ना वही वो fluttering हो रहे हैं काप रहे हैं ऐसे हिल रहे हैं शेक हो रहे हैं find even the ivory needle hard to pull pull यानि मतलब पकड़ना यहां पर पकड़ना समझाँ आप देखो आइवरी यानि क्या होता है हाती का दात होता है ना हाती के दात से बनीवी needle okay हाती के दात से बनीवी सुई है ना उस वो भी उनको बहुत मुश्किल से पकड़ी जा रही है उनसे okay वो जो ड्रॉ कर रही है तो किस से ड्रॉ कर रही है एक ivory needle हाती के दात की बनीवी एक needle है उससे ड्रॉ कर रही है तो हम देख हमको देखने को मिलता है we find क्या उनके हात है वो काप रहे हैं इस तरीके से वो ट्रेंबल हो रही है वो शेक हो रहे हैं उनके हैंड्स क्यों हो रहे हैं समझना the massive weight of uncle's wedding band जो massive weight massive यानि होता है भई heavy heavy यानि भारी weight यानि वजन of uncle's wedding band band यानि मतलब relations मतलो रिष्टा अब मेरी बहार सुनना sits heavily upon aunt Jennifer's hand ठीक है तो यह जो शादी का जो main है उनके अंक वो अंकल तो इनके husband है ठीक है तो इनकी जो शादी है ना uncle से इनके husband से हुई वी जो शादी है वो एक heavy burden है इनकी लाइफ में रहा हमेशा से एक heavy burden रहा इनकी लाइफ पे इनका वेडिंग बेंड एक हो जादी का बंदन तो एक तरीके से इनके husband और इनकी जो married life है इनकी जो married life है वो unhappy रही है और she remembers her harsh and bitter यह चीजे लिखना आप answer में okay bitter experiences of her married life okay married life देखो वो remember करती है क्या अपने harsh मतलब बुरे painful and bitter bitter यानि बहुत दर्द ना दर्द से भरे हुए कड़ए experiences of our married life मतलब उनकी जो married life थी हम कोई क्या देखने को मिला इससे कि उनकी married life unhappy रही unhappy रही वो बिल्कुल खुश नहीं रही जी अपनी married life में बहुत ज़्यादा कठीनाईयों से बहुत ज़्यादा burden से बहुत ज़्यादा अपने husband के male domineering होने की वज़े से डबाओ की वज़े से domestic violences की वज़े से जो भी सारी चीज़े हो आपको समझनी है तो उनको कभी भी free नहीं हुई वो वो heavy burden में रही उन्होंने खूब सारे गंदे गंदे experiences लियें अपनी life में तो एक तरीके से उनकी married life है वो एक massive weight है एक तरीके से वो heavy weight है उनकी life पर उनकी जिंदगी पर तो अब वो नीडल से बना रही है ना टाइगर्स को जो हाथी के धांस से बनी जो नीडल है उससे बना रही है ना तो उनके हाथ क्यों काप रहे है she remembers her hearts and bitter experiences of her married life वो अपने जो married life के जो उनके साथ हुआ ना सब गंदा सब और पीडा है उन्होंने सही और जो चीज़े वो याद कर रही है तो याद करते वह जो उनके हाथ है ना वो काप रहे है इसलिए उन्होंने टाइगर्स को बना रही क्योंकि वो टाइगर्स की तरह ब समझ लोगे अच्छी सग्यार कुछ भी क्यूशन आजाए पोईट्री में से तो दिक्कत हो जाती है आपके कही बार ओके तो मा इतनी इसी तरह वीडियो लेक्सर बनाता हूं आपके लिए कि आपको समाझ जाते चलो अभी थाइट इस्टेंज आपका ये लास्टेंज है त दर्टेंगे लिखो भाए भी डर हुए वह दर हो दर है उनके हातों में हैंस विल लाई वह हमेशा रहेगा अभी कनेक्ट कर लेंगे हम इस्टिल विज ओडियल सी मास्टर बाई तेख ओडियल सानी होता है ओडियल से डिफिकल्टर और बिटर एक्स एंड हाड एक्स्पिर कथिनाई वगरा जु मेरीड लाइफ में एक वुमेन ठीक है समझ में आग्ए है आपको ओडियल का दीक भी मिनिंग कि लेजिये का अलो सुर मास्टर्ट भा रही का मिनिंग लिखो गए आप क्या मिनिंग लिखोंगे वो मने के बाद भी टेरिफाइड रएगी डरी वी रहेगी रहेगी तो … वो हमेशा शादी के बंदन में ही बंदी रहेगी हमेशा, after death even मरने के बाद भी वो अपने जो bitter with odials जो अपने bitter hearts जो गंदे गंदे जो पीड़ा हैं सही है, जो भी experiences हुएं उनकी life में, married life में जो जो उन्होंने सहा, देखा, हुआ उनके साथ, तो even after her death उनकी मृत्यू के बाद भी है, वो डरी भी रहेगी हमेशा terrified hands भी लाई हमेशा डरे भी रहेंगे उनके हाथ, और किस तरीके से रहेंगे वो शादी के बंदन में ही बंदी रहेगी और वो क्या, किन चीजों में गिरी भी रहेगी, odials में वो जो hard, bitter experiences हुए ना, उनकी married life है जो जो उनके साथ हुआ वो सारी चीज है, जो mastered by, जिस तरीके से वो controlled हुई है, अपने husband से, किस तरीके से तो ये सारी चीज उनकी after her death भी वो इसी तरीके से remain रहने वाली है, इसी तरीके से समझ में आगे आपको इसी चीज इतना गंदा सा भूआ हुआ है, इतनी चीज है रखिया है, तो वो even after her death वो इसी स्टेट में रहने वाली है, समझ में आगे आपको वो still ringed, यानि साथी के बंदन में ही रहने वाली एक तरीके से, इसारी डिफिकल्टीज को रिमेंबर करते हुए, चलो, the tiger in the panel, panel यानि वही आप समझ लो board मतलब कोई भी पर्दा या curtain या पर्दा, cloth, कि किसी भी screen मानलो कोई भी बड़ा chart मानलो आप और फिर कोई curtain मानलो पर्दा मानलो या cloth मानलो लेकिन जो tigers उन्होंने जो उस panel पर बनाया नो जो embroidery करके वह तो tigers बना रही थी, that she made, जो बना रही थी वह, will go on prancing, prancing यानि होता है, jumping, okay, वह यूही हमेशा jump करते रहेंगे, proudly, okay, p-r-o-u-d-l-y, proudly, proud and unfraid, fearless, अब यह बता रही है, आपकी poetess कि देखो, क्या, कि आपकी जो, वह तो, वह तो हमेशा इसी रहेंगे, यान्ट जनिफर, लेकिन वह जो उन्होंने tigers बना दिये न, embroidery करके जो बना रही थी, okay, वह हमेशा prance, मतलब, jumping करते वे, दिखाई देंगे, हमेशा proudly रहेंगे, okay, और, proudly रहेंगे, और, अनफरेड, वह किसी से भी नी डरेंगे, हमेशा, fearless रहेंगे, यहाँ इस चीज आपकी poetess ने बताना चाहा है, कि देखो, death तो, death तो, death देखो, mortal होती है, okay, तो, मर जाता इंसान, लेकिन, उसकी जो, कृतियां होती है, उसकी रचनाए, उसकी जो भी च ऐसी की वैसी रहती है, यह चीज भी आपकी poetess ने बताना चाहा है, कि, अवन आफ्टर, death, जो हमारी बनाईवी चीजे, हमारी कुछ भी निशानी कहे दो, कुछ भी अच्छी चीजे कहे दो, वर्क्स कहे, आपकी रचनाएं कहे दो, राइटिंग कहे दो, कुछ भी कहे दो, यह जो चीजे होती है ना यह हमेशा रहने वाली होती है यह कभी मरती नहीं है ओके तो यह आपकी poem कम्लीट हो जाती है तो tigers है ना जी बस ऐस शिम्बल यूज हुए है इस poetry में क्यूंकि आपकी poetess किस की तरह बनना चाहती है Tiger की तरह बनना चाहती है लेकिन उनकी married life full of harsh and bitter experiences रही है बता दिया ना मैंने आपको तो उनकी एक चाह है रही हमेशा जीवन बर कि वो किस तरीके की बने Tigers की तरह बने Tigers को मैंने बता दिया किस तरीके की होता है Tiger freedom चाती थी वो जैसे Tigers को freedom होती है Fearless बनना चाती थी कि Tigers किसी से नहीं डरते तो वो भी किसी से नहीं डरे Confidence रहना चाती थी जिस तरीके से Tiger Confident रहते हैं और work smoothly एकदम शालीन तरीके से Green Forest में गूमते हैं इसी तरीके से वो free होके Confident रहना चाती थी और अपने साब से अपने आइडियास अपने जो भी कुछ करना चाती थी वो करना चाती थी समझ में आगे Joint कर लो आप और मतलब ये सारी चीजे हैं जैसे Tigers proudly रहते हैं तो उस तरीके से वो भी proudly रहना चाती थी समझ में आगे आपको समझ में आ गया होगा तो ये सारी चीजे तो by creating Tigers she expresses हर expresses हर जो अंदर की इनर फिलिंग्स है ना इनर फिलिंग्स तो अपनी अंदर की जो कामना रही उसकी जो तमना रही ना अंदर की में इस तरीके से तो ये चीज थी समझ में आ गया होगा आपको बिल्कुल कोई भी डाउट नहीं रहेगा आप कमेंट स्रेक्शन में जरूर बताएगा कि हाँ सर देखो वीडियो लेक्टर थोड़ से लंबा होगा होगा लेकिन मैं आपको जो तीनों स्टेंजर जिस हिसाब से पढ़ाए है इसके रिफ्रेंश टू कॉंटेक्स मतलब ऐसे इसे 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 और और एक्स्पिनेशन इस पोईट्री को अच्छे से कर लीजेगा वह इस वार इस वार चांस लग रहे हैं इस पोईम के आने के मा को पहले ही बता दूँ मैं मजर एट 66 और ए तिंग ऑफ ब्यूटी और यह आंट जेनिफर टाइगर आपको जरूर मिलेगी आपके बोर्ड के भीफर में अच्छे से कर ले ना इन तीन पोईट्री को तो प्लीज अच्छे से कर ले ना समझ मैं आगया आपको ठीक है और बड़ा क्यूशन भी आ सकता है ठीक है चलो तो अच्छे समझ आ गया होगा आपको कमेंट शक्सिन में जरूर बतेगा कि कैसा लगा वीडियो लेक्टर नही तो आज का वीडियो लेक्टर यहीं कंप्रीट करते हैं नेक्ट वीडियो लेक्टर में इसका रिफ्रेंज टू कॉंटेक्स्ट बात करेंगे और देन हम इंपोर्टेंट कुशन आसर पर बात करेंगे क्लास 12 के स्टुडेंट्स तो आज इस चैनल से जुड़ जाहिए मैं मिलूँगा आपसे फिर एक नए टाफ विक पर नए वीडियो लेक्टर पर बने रही है मेरे साथ थैंक्यू वर्य मुच्छ